ब्रिलियंट्स, अभी हम करने जा रहे हैं 8th class के लिए चैप्टर नंबर 12 मैथमेटिक्स का Exponents and Powers, और ये पेज नंबर 195 पर ट्राई दी जाए ये करेंगे। इसमें ये एक फार्मूला समझ लीजिए, आइडेंटिटी समझ लीजिए, ये हम करेंगे जो कि है अगर कभी भी आपके पास पावर्स आती है, जैसे a raise to power m multiply a raise to power n multiply a raise to power q ले लेते हैं, ठीक है। तो जब कभी भी ऐसा होता है तो बेस अगर सेम है और पावर यहाँ पर जो है मल्टीप्लाई हो रही है तो इनकी पावर्स ऐड हो जाती है। क्लियर है? तो ये चीज़ हम अभी इस्तेमाल करेंगे ट्राई these 195 के अंदर। Simplify and write in exponential form, इसे हमें सिंप्लीफाई करना है और फिर जो आंसर आएगा वो एक्सपोनेंशियल फॉर्म में करना है, उसे खोलना नहीं है, सॉल्व नहीं करना पूरा। ओके, कई बार होता है कि हम ध्यान से सुनते नहीं हैं और आंसर अगर मान लिया कम पावर के अंदर है, जैसे टू रेस्ट पावर थ्री आ गया, और तो आप क्या करोगे, उसे two multiply two multiply two यानी कि एट, एट करके वो आंसर लिख दोगे जो कि गलत होगा। तो ध्यान से क्वेश्चन ज़रूर देखिए कि एक्सपोनेंशियल में पूछा है या फिर इसकी, इसको इवेलुएट करने के लिए कहा गया है, उसका ध्यान दीजिए। पावर माइनस थ्री है, माइनस फोर है, तो जब कभी यहाँ मल्टीप्लाई है तो जो पावर जैसी है वैसी की वैसी ही आ जाएगी, कोई उसमें निशान का बदलाव नहीं होगा। अब ये दोनों की दोनों पावर, ये वाली और ये वाली, दोनों माइनस में है, तो यहाँ दोनों माइनस में आ गई। माइनस टू की पावर माइनस सेवन। अच्छा, कई बार क्या होता है क्वेश्चन में ये दिया जाता है कि, अ, इसकी जो एक्सपोनेंट है पॉजिटिव पावर के रूप में लिखिए, तब फिर ये अलग केस हो जाएगा, तब ये आंसर नहीं होगा। The given expression in positive power is equal to, तब फिर ये माइनस जो है नीचे ले जाएंगे हम, वन अपॉन में माइनस टू की पावर सेवन। ओके, ये तब करेंगे जब पावर पॉजिटिव में कह रखी हो। अब सेकंड पार्ट, P raised power three multiply p raised power minus ten multiply है तो पावर ऐड हो जाएगी, जैसा निशान है वैसे का वैसा आ जाएगा, माइनस का निशान है तो ये माइनस का ही आ जाएगा। डिफरेंट साइन है सब्ट्रैक्शन होगी, निशान जो है वो बड़ी वैल्यू का माइनस का, और सब्ट्रैक्शन करके seven, p raised power minus seven, ये इसका आंसर हो गया। Done. Third part, three raised power two multiply three raised power minus five multiply three raised power six, multiply है तो जो पावर जैसी है वैसी की वैसी लिख देंगे। ये माइनस की थी माइनस लिख दी, प्लस की थी ज़रूरी नहीं था कि प्लस लिखे, वैसी की वैसी लिख दी। ये प्लस की थी, निशान कोई नहीं लगा हुआ तो प्लस का है, तो हमने इसके साथ प्लस का निशान लगा दिया क्योंकि बीच में हम इस्तेमाल कर रहे हैं, पहले वाले के अंदर प्लस लगाने की ज़रूरत नहीं होती। Okay, three raise to power two minus five. पहले हम क्या करें, हम शुरुआत से ऐसे करते चले आ रहे हैं कि पहले प्लस प्लस वाले प्लस कर लेते हैं और माइनस माइनस वाले माइनस कर लेते हैं। और अगर आप ऐसे करना चाहें जैसे two minus five different sign है, सब्ट्रैक्शन होएगी तो माइनस थ्री आ गया, माइनस थ्री प्लस सिक्स में डिफरेंट साइन सब्ट्रैक्शन होगी तो सिक्स माइनस थ्री थ्री, तो डायरेक्टली ऐसे कर देंगे। नहीं तो आप इसको ऐसे कर सकते हैं, पहले प्लस वाले सारे कर लिए, एट माइनस फाइव, अब एट माइनस फाइव कितना होता है थ्री, तो ये आंसर हो जाएगा। Okay, thank you students for watching your own video. हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट आईडीज के साथ में, जो कि है पेज नंबर, कोई रह गया, ये तो हो गया, हम्म, इसके साथ। Okay, bye, thank you for watching your own video. इसे अच्छे से देख लीजिए और प्रैक्टिस ज़्यादा से ज़्यादा कीजिए। बाय।